वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंट सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें वीडियो निम्लिक्गित प्रांटों मेंसे किस प्रांट के सत्यागरहियों कि संख्या महात्म गांधी के डांडी कुष में सरवादिक थी अब उत्तर प्रदेश के तो वहां जा नहीं सकते हैं कि उस समय तो convenience नहीं था और दूर दूर जहां से start करें वहीं कि होंगे तो obviously बाते हैं तो question ही easy होगे आप easily इसको लगा सकते हैं इसमें ये ज़रूर याद रखना कि 12 मार्च 1930 को महत्मा गांदी ने डांडी गुजरात में समुदर तर्ट पर नमक कानून का उलंगन करके सविनय अविज्या अंदोलन start करने के अपने उद्देश से अपने सावर्मती आश्रम से जो उनके चुने हुए साथ ही थे उनके साथ में वो सत्याग्रह के लिए उन्होंने कूच किया था इस कोशन में यहाँ पर आपसे पूशा गया है कि निमलिकित में से किस आंदोलन में महिलाओं की भागेदारी जो है वो सरवादिक मानी जाती है और सही आंदोलन नमक सत्याग्रह बारदोली कूच या फिर भारत छोड़ो आंदोलन तो सही आंसर क्याएगा हमारा option B यानि की नमक सत्याग्रह अब कौन-कौन महिलाएं हैं जिनके नाम यहाँ पर important है सरोजनी नाइडू अमरत राजकमारी अमरत कौर इसके लावा कमला देवी चटोपाध्याय वो सब इस पूरे सत्याग्रह में शामिल रही थी move on करते है next question पे तो आगे चले next question को देखें इससे पहले कुछ एक information है आपनों के लिए जो बहुत important है अगर आप लोग उत्तरप्रदेश PCS की तयारी कर रहे हैं आप RO की तयारी करना चाहते हैं इन तीनों exam के अगर आप तयारी करने चाहते हैं तो steady for civil services के courses को आप जोइन कर सकते हैं complete तयार पर मिलेगा और यह सबको sufficient होगा आपके exam को crack करने के लिए exam को निकालने के लिए latest group start हो चुके हैं और उन group में आपको admission लेने के लिए simply जो यह number मैं आपके screen पर लिख रहा हूं इन numbers पर आप call कर सकते हैं 8564 880530 इस number पर संपर्ग कर सकते हैं इसके लावा 9696066089 इस number पर contact कर सकते हैं या फिर आप 7523-864455 इन तीनों में से किसी भी number पर call करके आप हमसे संपर्ग कर सकते हैं और यह latest group जो है इसमें आप admission ले सकते हैं तो सही answer क्या आएगा यहां पर हमारा option C यानि की dandy March के बाद इसके बाद move on करते हैं next question पर इस question में यहां पर पूछा गया है कि dandy March यह शुरू किया गया था कब तो सही answer क्या आएगा यहां पर कि जब नमक कानून तोड़ा गया था उसके बाद यानि की option B जो होगा वो यह निर्वाचन के वहिशकार से नमक कानून के तोड़ने से हिंदू-मस्लिम एकता सिय अफे छुआ-चियूत को दूर करने से सही आंसर ऑप्शन बी यानि कि नमक कानून को तोड़ने से इसके बाद अगले कोशन की बात करते हैं यहाँ पर पूछा गया है इसमें कि भारती इत सही आंसर ऑप्शन यानि कि गांधी द्वारा डांडी मार्च को शुरू किया गया इसके बाद नेक्स्ट कोशन की बात करते हैं इस कोशन में यहाँ पर पूछा गया है कि महात्मा गांधी द्वारा नमक अंदोलन वर्ष 1930 में चलाया गया बिलकुत सही बात है और महात्मा एक कैल नहीं हमारा इंकरेक्ट है जो कारण है वो इंकरेक्ट है ठीक है तो प्लेशन में यहाँ पर पूछां गया है कि सत्त के वीरुद अधिकार अधिकार की इस लाई में मैं विश्व की सहानभूति चाहता हूं यह कतन किस्य संबद है और सही में इसके बाद अगले कोश्चन की बात करें इस कोश्चन में यहाँ पर पूशा गया है कि गांधी जी की जो डांडी मार्श था उसके संदर्व में यहाँ पर स्टेट्मेंट दे रखें बताना ही कौन सा जो है असत्त है तो पहला स्टेट्मेंट है कि यह सावरमती आश्रम से डांडी ग्राम तक का मार्श था एकदम सही है दूसरा है नमक कर का विरोध करना उसका विशेश प्रयोजन था यह भी सही है इसके बाद समुद्र के किनारे पहुंचकर गांधी ने नमक बनाया था यह जो स्टेट्में उनका उलंगन करके सविने अविग्या अंदुन का शुबारंब करने का निश्चे किया था ठीके अब नमक को इस आंदोलन का एक प्रमुक मुद्दा बनाया गया क्योंकि सरकार ने यह नमक तो बहुत आवशक चीज थी लेकिन इसकी बिक्री को नियंतरित करके रखा और उन्होंने अपने सावर्मती आश्रम जो की एहमदाबाद में वहां से सत्याग्रह जो इसमारक है उसमें दांडी मार्च में तकरीबन गांदी की जो असी सहीयोगी थे गांदी सहीत अगर हम कहें तो टोटल 81 हो गया उनकी सूची भी इसके अंदर दे रखी जो एक संस् पांच अप्रेल 1930 को वह डांडी पहुंचे थे और 6 अप्रेल 1930 को उन्होंने मुठी बर नमक अपने हाथ में लेकर सत्याग्रह जो सवने अविग्या अंदुलन था उसका श्री गणेश किया था सो ऑप्शन सी जो है वह यहां पर कैसा है हमारा असर्त्य है इसके बाद पैदल यात्रा थी एकदम सही बात है wen की यात्रत ही अब सावर्मती आश्रमस आरंश के होकर इसका समापन कहां पकी डांडी गुज्रात में हुआ यह वाली बात मी सही है टोटल इसमें 24 दिन की यात्रा कर प् испытल यह वाली बात भी सही है बट यह जो यहां पर डेट रखी ह यहाँ पर incorrect है क्योंकि यह कितनी होनी चाहिए थी आपकी 12 March 12 March 1930 को इसको start किया गया था So इस तरीके से answer क्या होगा हमारा option D और इसी के साथ आज के अपने session को यहाँ पर end करते हैं फिर मिलते हैं next video में Till then thank you so much, have a nice tip आपाए